नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज है 23 जनवरी और आप सभी का UPTET का पेपर आज हो चुका है 1st Shift का। तो इसमें आज आपको आंसर की बताई जाएगी पर्यावरण अध्ययन की। वैसे ही जो अन्य सब्जेक्ट हैं जैसे कि बाल विकास है, हिंदी है, इंग्लिश है, गणित है और भी जो अन्य सब्जेक्ट हैं उनके आपको वन बाय वन करके वीडियो मिलेगी। यहाँ पर एक एक करके सारे सब्जेक्ट की आपको यहाँ पर आंसर की दे दी जाएगी। तो आप हमारे चैनल पर बने रहिएगा, थोड़ी थोड़ी देर बाद देखिए देख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर हम ज़्यादा वीडियो अपलोड करेंगे तो नोटिफिकेशन आपके पास नहीं आएगी। तो आप थोड़ी थोड़ी देर करके हमारे चैनल पर आकर वीडियो को देख लीजिएगा, थोड़ी थोड़ी देर में आपको वीडियो सभी मिल जाएगी। तो यहाँ पर सबसे पहले हम पर्यावरण अध्ययन के 30 प्रश्न को देखेंगे। यदि आप हमारे रेगुलर वीडियो देख रहे होंगे तो आप सभी को पता होगा वहीं से प्रश्न पूछे गए हैं। तो देखिए यहाँ पर आज का पहला प्रश्न पूछा गया था आपसे, कार्बन डेटिंग संदर्भित करता है, किसको करता है? यहाँ पर डायरेक्टली मैं आंसर बताऊंगा, चार विकल्प, चारों विकल्पों को पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। प्रश्न पत्र आपके सामने है, आप वहां पर टिक लगा लीजिएगा और अंत में जरूर बताइएगा कि 30 प्रश्नों में आपको कितने नंबर आ रहे हैं। तो यहाँ पर कार्बन डेटिंग संदर्भित किसको करता है ये पूछा गया था। तो आपका राइट आंसर क्या होगा? ये प्राचीन स्थलों में मौजूद हड्डियों या सामग्रियों के आयु मापन को संदर्भित करता है कार्बन डेटिंग। संविधान सभा ने कब राष्ट्रीय गान को अपनाया था, ये आज के पेपर में पूछा गया था, दो दिन पहले ही अपनाया गया था, 24 जनवरी 1950 को। संविधान सभा ने राष्ट्रीय गान को कब अपनाया था? तो 24 जनवरी 1950 को अपनाया था। बायोमैग्निफिकेशन है, यहाँ पर देखिए बायोमैग्निफिकेशन के बारे में पूछा गया था, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा समय के साथ उत्तक में विषैले पदार्थ की बढ़ती सांद्रता। यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प आपका सही होगा। जहाँ जहाँ पर मैं विकल्प टिक करता जाऊँ कि ये सही होगा, वहाँ पर आप एक नंबर आपका जोड़ते चलिएगा। वैसे मुझे लगता है आपने 30 में से 30 अंक सही किए होंगे, क्योंकि काफ़ी सरल था पर्यावरण का। बाकी भी जो विषय मैंने देखे हैं अभी पूरा मैं देख नहीं पाया हूँ, लेकिन जैसा मैंने देखा है वे काफ़ी सरल था आज का पेपर। यदि आपने चार पाँच महीने से आप यदि तैयारी कर रहे हैं तो आप आसानी से यहाँ पर 120 प्लस नंबर ला सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन जैवमंडल का अजैविक घटक नहीं है? यहाँ पर देखिए जैवमंडल का कौन सा अजैविक घटक नहीं है ये पूछा गया था। आपका राइट आंसर यहाँ पर होगा कवक। याद रखिएगा कवक जैवमंडल का अजैविक घटक नहीं होता है। ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय आपसे पूछा गया था, तो ये कहाँ पर स्थित है? तो ये एम्स्टर्डम में स्थित है। यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प आपका सही होगा। चलिए अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, घास भूमि क्षेत्र के परितंत्र के खाद्य श्रृंखला में सबसे उच्च स्तर का उपभोक्ता होता है। यहाँ पर देखिए सबसे उच्च स्तर का उपभोक्ता के बारे में आपसे पूछा गया था, तो आपका राइट आंसर क्या होगा? मांसाहारी। जो मांसाहारी होता है यह सबसे उच्च स्तर का उपभोक्ता होता है।
वायुमंडल का प्रमुख स्तर जो पृथ्वी के सबसे पास में, यहाँ पर देखिए पृथ्वी के सबसे पास का स्तर आपसे पूछा गया था वायुमंडल का, तो वो कौन सा होता है? तो वो क्षोभ मंडल होता है। यहाँ पर क्षोभ मंडल आपका राइट आंसर होगा। भारतीय संसद द्वारा जैव विविधता अधिनियम पारित किया गया था। भारतीय संसद द्वारा जो जैव विविधता अधिनियम है ये कब पारित किया गया था पूछा गया है, तो ये किया गया था आपका 11 दिसंबर 2002 को। कब किया गया था? 11 दिसंबर 2002 को पारित किया गया था। निम्नलिखित में से कौन सी कृषि करने की प्रक्रिया पर्यावरण संरक्षण में सहायक है? निम्नलिखित में से आपको बताना है वो कौन सी कृषि है जो करने की प्रक्रिया है जो पर्यावरण संरक्षण में सहायक है। तो आपका राइट आंसर क्या होगा? जैविक खेती। जैविक खेती यहाँ पर आपका एकदम करेक्ट आंसर होगा। अम्लीय वर्षा के बारे में पूछा गया था, अम्लीय वर्षा किससे संबंधित है? तो जो अम्लीय वर्षा होती है ये किससे संबंधित होती है? तो ये सल्फ्यूरिक एसिड से। याद रखिएगा जो अम्लीय वर्षा संबंधित होगा यह सल्फ्यूरिक एसिड से होगा। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ से आशय, यहाँ पर देखिए डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का फुल फॉर्म यहाँ पर पूछा गया है, उसका आशय पूछा गया है, तो किससे होगा? यह वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड से इसका आशय होगा डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का। यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प आपका सही होगा। फूलों की घाटी, इसके बारे में हम काफ़ी बार आपको बता चुके हैं। फूलों की घाटी कहाँ पर स्थित है? तो ये कहाँ पर स्थित होगी? उत्तराखंड में। फूलों की घाटी उत्तराखंड में स्थित है। चलिए, भारत में निम्नलिखित में से कौन सी एजेंसी मुख्य रूप से प्रदूषण के मापन से संबंधित है? यहाँ पर देखिए प्रदूषण के मापन से कौन सी एजेंसी मुख्य रूप से संबंधित है ये आपसे पूछा गया था। आपका राइट आंसर होगा केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड। याद रखिएगा जो केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड है यह एजेंसी मुख्य रूप से प्रदूषण के मापन से संबंधित है। तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा। कोटोपाक्सी एक जागृत ज्वालामुखी है जो कहाँ पर स्थित है? यहाँ पर कोटोपाक्सी के बारे में पूछा गया है। एक ये एक जागृत ज्वालामुखी है, ये कहाँ पर स्थित है? रॉकीज में है, एंडीज में है, हवाई में है या फिर सिसिली में है? तो ये कहाँ पर है? एंडीज में स्थित है। यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प आपका सही होगा। चलिए, तिब्बत की सांगपो नदी भारत में जानी जाती है। देखिए इसके बारे में काफ़ी बार मैंने आपको बताया है तिब्बत की सांगपो नदी भारत में किस नाम से जानी जाती है, तो यह ब्रह्मपुत्र के नाम से जानी जाती है। तिब्बत में जो सांगपो नदी है यह भारत में ब्रह्मपुत्र के नाम से जानी जाती है। निम्न में से कहाँ आर्सेनिक द्वारा जल प्रदूषण सर्वाधिक, यहाँ पर देखिए आर्सेनिक द्वारा जल प्रदूषण सर्वाधिक पूछा गया है, कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल में, बिहार में, मध्य प्रदेश में या फिर उत्तर प्रदेश में। आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा, एग्जैक्ट राइट आंसर होगा पश्चिम बंगाल। यहाँ पर पहला वाला विकल्प आपका सही होगा।
भारत में पश्चिमी घाट के दक्खन शुष्क है क्योंकि क्यों है? दाब वहां पर प्रभाव है, दाब का प्रभाव है, इसलिए रेन शेडो प्रभाव है, उच्च तुंगता प्रभाव है या फिर निम्न ताप प्रभाव है। तो राइट आंसर आपका क्या होगा? रेन शेडो प्रभाव है। भारत में पश्चिमी घाट के दक्खन शुष्क है क्योंकि यहाँ पर रेन शेडो प्रभाव है। सेकंड वाला विकल्प आपका सही होगा। वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम पारित किया गया था, इसके बारे में भी काफी बार आपको बताया है, आपको सभी को इसका आंसर पता होगा। वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम पारित किया गया था, इसके बारे में पूछा गया है, तो ये कब किया गया था? 1972 में। कब किया गया था? 1972 में। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला विकल्प आपका सही होगा। वायुमंडल की वायुमंडल की ऊपरी सीमा पर प्रति इकाई क्षेत्र में प्राप्त होने वाली सौर विकिरण कहलाती है। क्या कहलाती है? तो याद रखिएगा वो सूर्यतप कहलाती है। क्या कहलाती है? सूर्यतप कहलाती है। यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प आपका सही होगा। किस देश के संविधान से मौलिक कर्तव्य लिया गया है? वो कौन सा देश है जिससे संविधान के मौलिक कर्तव्य लिया गया है? तो वो है यूएसएसआर। यूएसएसआर से हमने मौलिक कर्तव्य लिया है संविधान का। तो यहाँ पर पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है, जो सर्वाधिक जैव विविधता है ये कहाँ पर पाई जाती है? तो याद रखिएगा यह शांत घाटी में पाई जाती है। कहाँ पर पाई जाती है? शांत घाटी में पाई जाती है। चलिए एलपीजी के संदर्भ में क्या असत्य, यहाँ पर देखिए असत्य पूछा गया है। ये यूपीटेट का प्रीवियस ईयर का पेपर, प्रीवियस पेपर का प्रश्न पूछा गया है। यदि आपने हमारे प्रीवियस पेपर देखे होंगे तो इन प्रश्नों को, काफ़ी प्रश्न ऐसे हैं जो प्रीवियस ईयर से पूछे गए हैं, तो उनका आंसर आप आसानी से दे सकते हैं। तो यहाँ पर एलपीजी के संदर्भ में असत्य कथन पूछा गया था, तो यहाँ पर असत्य कथन होगा आपका मीथेन उत्सर्जन करने वाला होता है, ये एलपीजी के संदर्भ में असत्य कथन होगा। पारिस्थितिकी तंत्र के घटक, यहाँ पर देखिए पारिस्थितिकी तंत्र के घटक के बारे में पूछा गया है, तो उसके घटक होते हैं उत्पादक, उपभोक्ता व अपघटक। यहाँ पर पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। मकर रेखा, यहाँ पर देखिए मकर रेखा के बारे में पूछा गया है, तो राइट आंसर आपका क्या होगा? तेईस सही एक बटे दो डिग्री एस, यानी कि तेईस सही एक बटे दो डिग्री साउथ की ओर। तो यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प आपका सही होगा। चलिए इकोसिस्टम शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसके द्वारा किया गया था? सरल सा है, इसके बारे में भी काफी बार आपको बताया है। जो इकोसिस्टम शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किया गया है यह टॉन्सले यानी कि डॉक्टर एन जी टॉन्सले के द्वारा किया गया है। ध्रुव तारा, इसके बारे में भी आपको बताया है, ध्रुव तारा कहा जाता है, तो ध्रुव तारा किसको कहा जाता है? उत्तरी तारे को कहा जाता है, जो उत्तर उत्तर दिशा में होता है। तो ध्रुव तारा किसको कहा जाता है? उत्तरी तारे को कहा जाता है।
भारत में प्रोजेक्ट टाइगर सरल सा है, सभी को पता है कि भारत में जो प्रोजेक्ट टाइगर प्रारंभ किया गया था ये 1973 में किया गया था। कब किया गया था? 1973 में। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान सरल सा लड्डू जैसा प्रश्न आपको दे दिया गया है। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में है? तो ये किस राज्य में है? मध्य प्रदेश में है कान्हा राष्ट्रीय उद्यान। लखनऊ समझौता जो कि 1916 में किन दो के मध्य हुआ था, लखनऊ समझौता के बारे में पूछा गया है, तो आपका राइट आंसर क्या होगा? कांग्रेस व मुस्लिम लीग के मध्य हुआ था। लखनऊ समझौता जो 1916 में हुआ था ये कांग्रेस व मुस्लिम लीग के मध्य हुआ था। तो यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प आपका सही होगा। जंगली गधों का अभ्यारण्य कहाँ है, इसके बारे में भी हमने बार बार आपको बताया है। जंगली गधों का अभ्यारण्य कहाँ पर है? बिहार में है, मध्य प्रदेश में है, गुजरात में है या फिर राजस्थान में है। राइट आंसर आपका क्या होगा? गुजरात में। जंगली गधों का जो अभ्यारण्य है ये गुजरात राज्य में स्थित है। तो यहीं पर तीस प्रश्न पर्यावरण अध्ययन के समाप्त होते हैं। आपको कमेंट्स के माध्यम से बताना है कि इन तीस प्रश्नों में आपको कितने नंबर आ रहे हैं। अगला जो वीडियो आएगा वो आपको बाल विकास का या फिर हिंदी का मिलेगा। उसके बाद जो अन्य सब्जेक्ट बचे उनको एक एक करके वीडियो आपको यहाँ पर अपलोड कर दिए जाएंगे। तो आपको हमारे चैनल पर बने रहना है और थोड़ी थोड़ी देर में हमारे चैनल पर विजिट करते रहना है, क्योंकि जैसे जैसे हम वीडियो अपलोड करेंगे आपको नोटिफिकेशन उसकी नहीं मिलेगी। तो आप हमारे चैनल के माध्यम से सारा, सारा एनालिसिस कर सकते हैं, सारी आंसर की आप हमारे चैनल के माध्यम से प्राप्त कर सकते हैं। यदि आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हम, आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन हो सकते हैं, वहाँ पर इसकी पीडीएफ आपको फ्री में मिल जाएगी। तो जल्दी दोस्तों हम अन्य सब्जेक्ट में मिलते हैं, जब तक के लिए धन्यवाद।